राधे राधे जी, PAVITRA VACHAN यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है। मैं हूं कात्यायनी। सुख समृद्धि, धन वैभव तथा ऐश्वर्य की देवी माँ लक्ष्मी। माँ लक्ष्मी जी की पूजा और मंत्र का जाप करने से व्यक्ति के घर में कभी धन का अभाव नहीं रहता है। माँ लक्ष्मी को आरती के साथ ही चालीसा का पाठ भी बहुत प्रिय है। आज के इस वीडियो में हम प्रस्तुत कर रहे हैं श्री लक्ष्मी चालीसा। इसके पाठ से रोगों से मुक्ति मिलती है व पुत्र पौत्रादि धन संपत्ति की प्राप्ति होती है, साथ ही सौंदर्य की प्राप्ति भी होती है। इस चालीसा के पाठ से नकारात्मक ऊर्जा का नष्ट हो सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। यह चालीसा हर प्रकार के मनोकामनाओं को सिद्ध करने वाला है। आइए श्रवण करें, परंतु उससे पहले हमेशा की तरह जय माँ लक्ष्मी लिखकर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन को भर दें और माता महारानी के लिए एक लाइक तो बनता है। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि अपने बंधु मित्रों को भी इसका लाभ हो। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब भी कर दें। जय माँ लक्ष्मी जी की जय, सिंधु सुता जय, विष्णु प्रिय की। अथ श्री लक्ष्मी चालीसा। मातु लक्ष्मी करे कृपा करो हृदय में वास, मनोकामना सिद्ध कर पुरवहु मेरी आस। सिंधु सुता विष्णु प्रिय नत शिर बारंबार, रिद्धि सिद्धि मंगल प्रदे नत शिर बारंबार। हे माँ लक्ष्मी, कृपा कर मेरे हृदय में वास करे, मनोकामनाओं को सिद्ध करे, यही मेरी आस है। हे सिंधु सुता विष्णु प्रिय माँ लक्ष्मी, मैं आपको सिर झुकाकर बारंबार प्रणाम करता हूँ। हे रिद्धि सिद्धि मंगलों को प्रदान करने वाली माँ लक्ष्मी, आपको सिर झुकाकर बारंबार प्रणाम करता हूँ। यही मोर अरदास हाथ जोड़ विनती करूं, सब विधि करो सुवास, जय जननी जगदम्बिका। हे माँ, मेरी यही अरदास है, मैं हाथ जोड़कर बस यही प्रार्थना कर रहा हूँ, हर प्रकार से आप मेरे यहाँ निवास करें। हे जननी, हे माँ जगदम्बिका, आपकी जय हो। सिंधु सुता मैं सुमिरौ तो ही, ज्ञान बुद्धि विद्या दो मोही। तुम समान नहीं कोई उपकारी, सब विधि पुरवहु आस हमारी। जय जय जगत जननी जगदम्बा, सबकी तुम ही हो अवलंबा। तुम ही हो सब घट घट वासी, विनती यही हमारी खासी।
हे सागर पुत्री माँ लक्ष्मी, मैं आपका ही स्मरण करता हूँ। मुझे ज्ञान, बुद्धि और विद्या का दान दे। आपके समान उपकारी दूसरा कोई नहीं है। हर विधि से हमारी आस पूरी हो। हे जगत जननी जगदम्बा, आपकी जय हो। आप ही सबको सहारा देने वाली हो, सबकी सहायक हो। आप ही घट घट में वास करती हैं। ये हमारी आपसे खास विनती है। जग जननी जय सिंधु कुमारी, दीनन की तुम हो हितकारी। विनवो नित्य तुम ही महारानी, कृपा करो जग जननी भवानी। केहि विधि स्तुति करो तिहारी, सुधि लीजय अपराध बिसारी। कृपा दृष्टि चित वो मम ओरी, जग जननी विनती सुन मोरी। हे संसार को जन्म देने वाली सागर पुत्री, आप गरीबों का कल्याण करती हैं। हे माँ महारानी, हम हर रोज आपकी विनती करते हैं। हे जगत जननी भवानी, सब पर अपनी कृपा करो। आपकी स्तुति हम किस प्रकार करें? हे माँ, हमारे अपराधों को भूलकर हमारी सुध ले। मुझ पर अपनी कृपा दृष्टि रखते हुए हे जगजननी, मेरी विनती सुन लीजिए। ज्ञान बुद्धि जय सुख की दाता, संकट हरो हमारी माता। क्षीर सिंधु जब विष्णु मथायो, चौदह रत्न सिंधु में पायो। चौदह रत्न में तुम सुख राशि, सेवा कियो प्रभु बनी दासी। जब जब जन्म जहाँ प्रभु लीना, रूप बदल तह सेवा कीना। आप ज्ञान बुद्धि व सुख प्रदान करने वाली हैं, आपकी जय हो। हे माँ, हमारे संकटों का हरण करो। जब भगवान विष्णु जी ने दूध के सागर में मंथन करवाया तो उसमें से चौदह रत्न प्राप्त हुए। हे सुख राशि, उन्हीं चौदह रत्नों में से एक आप भी थी जिन्होंने भगवान विष्णु जी की दासी बन उनकी सेवा की। जब भी भगवान विष्णु जी ने जहाँ भी जन्म लिया, अर्थात जब भी भगवान विष्णु जी ने अवतार लिया, आपने भी रूप बदलकर उनकी सेवा की। स्वयं विष्णु जब नर तनु धारा, लीन है अवधपुरी अवतारा। तब तुम प्रगट जनकपुर माही, सेवा कियो हृदय पुलकाही।
अपनाया तो ही अंतर्यामी, विश्व विदित त्रिभुवन की स्वामी। तुम सम प्रबल शक्ति नहीं आनी, कहलो महिमा कहो बखानी। स्वयं जब भगवान विष्णु जी ने मानव रूप में जब अयोध्या में जन्म लिया, तब आप भी जनकपुरी में प्रकट हुई और सेवा कर उनके दिल के करीब रही। अंतर्यामी भगवान विष्णु जी ने आपको अपनाया। पूरा विश्व जानता है कि आप ही तीनों लोकों की स्वामी हैं। आपके समान और कोई दूसरा शक्ति नहीं आ सकती। आपकी महिमा का कितना ही बखान करे, लेकिन वह कहने में नहीं आ सकता, अर्थात आपकी महिमा अकथ है। मन क्रम वचन करे सेवकाई, मन इच्छित वांछित फल पाई। तजी छल कपट और चतुराई, पूजही विविध भांति मन लाई। और हाल मैं कहूँ बुझाई, जो यह पाठ करे मन लाई। ताकौ कोई कष्ट नोई, मन इच्छित पावै फल सोई। जो भी मन वचन और कर्म से आपका सेवक है, उसके मन की हर इच्छा पूरी होती है। छल कपट और चतुराई को तज कर विविध प्रकार से मन लगाकर आपकी पूजा करनी चाहिए। इसके अलावा मैं और क्या कहूँ, जो भी इस पाठ को मन लगाकर करता है उसे कोई कष्ट नहीं मिलता, वह मनवांछित फल प्राप्त होता है। त्राहि त्राहि जय दुख निवारिणी, त्रिविध ताप भव बंधन हारिणी। जो चालीसा पढ़े पढ़ावे, ध्यान लगा कर सुने सुनावे। ताकौ कोई न रोग सतावे, पुत्र आदि धन संपत्ति पावे। पुत्रहीन अरु संपत्तिहीना, अंध बधिर कोढ़ी अति दीना। हे दुखों का निवारण करने वाली माँ, आपकी जय हो। तीनों प्रकार के तापों और तमाम बंधनों से मुक्त कर हमें मोक्ष प्रदान करो। जो भी चालीसा को पढ़ता या पढ़ाता है या फिर ध्यान लगाकर सुनता और सुनाता है, उसे किसी तरह का रोग नहीं सताता, उसे पुत्र आदि धन संपत्ति भी प्राप्त होते हैं। पुत्र एवं संपत्तिहीन हो अथवा अंधा, बहरा, कोढ़ी या फिर बहुत ही गरीब क्यों ना हो, विप्र बोलाए के पाठ करावै, शंका दिल में कभी न लावै। पाठ करावै दिन चालीसा, तापर कृपा करे गौरी सा। सुख संपत्ति बहुत सी पावै, कमी नहीं काहू की आवै। बारह मास करे जो पूजा, ते ही सम धन्य और नहीं दूजा। यदि वह ब्राह्मण को बुलाकर आपका पाठ करवाता है और दिल में किसी भी प्रकार की शंका नहीं रखता, अर्थात पूरे विश्वास के साथ पाठ करवाता है, चालीस दिनों तक पाठ करवाएं तो हे माँ लक्ष्मी, आप उस पर अपनी दया बरसाती है। चालीस दिनों तक आपका पाठ करवाने वाला सुख समृद्धि व बहुत सी संपत्ति प्राप्त करता है, उसे किसी चीज की कमी महसूस नहीं होती। जो बारह मास आपकी पूजा करता है उसके समान धन्य और दूसरा कोई भी नहीं है। प्रतिदिन पाठ करे मन माही, उन सम कोई जग में कहु नाही। बहुविधि क्या मैं करो बड़ाई, ले परीक्षा ध्यान लगाई। करे विश्वास करे व्रत नेमा, होए सिद्ध उपजय उर प्रेमा। जय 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 लक्ष्मी भवानी, सब में व्यापित हो गुण खानी। जो मन ही मन हर रोज आपका पाठ करता है, उसके समान भी संसार में कोई नहीं है। हे माँ, मैं आपकी क्या बढ़ाई करूँ? आप अपने भक्तों की परीक्षा भी अच्छे से लेती हैं। जो भी पूर्ण विश्वास कर नियम से आपके व्रत का पालन करता है, उसके हृदय में प्रेम उपजता है, वह उसके सारे कार्य सफल होते हैं। हे माँ लक्ष्मी, हे माँ भवानी, आपकी जय हो। आप गुणों की खान हैं और सब में निवास करती हैं। तुम्हरे तेज प्रबल जग माही, तुम सम को दयालु कहु नाही। मोही अनाथ की सुधि अब लीजै, संकट काटी भक्ति मोहि दीजै। भूल चूक करी क्षमा हमारी, दर्शन दीजै दशा निहारी। बिन दर्शन व्याकुल अधिकारी, तुम ही अक्षत दुख सहते भारी। आपका तेज इस संसार में बहुत शक्तिशाली है, आपके समान दयालु और कोई नहीं है। हे माँ, मुझ अनाथ की भी आप सुध ले लीजिए, मेरे संकट को काट कर मुझे आपकी भक्ति का वरदान दे। हे माँ, अगर कोई भूल चूक हमसे हुई हो तो हमें क्षमा कर दे, अपने दर्शन देकर भक्तों को भी एक बार निहार लो माँ। आपके भक्त आपके दर्शनों के बिना बेचैन हैं, आपके रहते हुए भारी कष्ट सह रहे हैं।
नहीं मोहि ज्ञान बुद्धि है तन में, सब जानत हो अपने मन में। रूप चतुर्भुज करके धारन, कष्ट मोर अब करहु निवारण। कही प्रकार मैं करो बड़ाई, ज्ञान बुद्धि मोहि नहीं अधिकाई। रामदास अब कहाई पुकारी, करो दूर तुम विपत्ति हमारी। हे माँ, आप तो सब जानती हैं कि मुझे ज्ञान नहीं है, मेरे पास बुद्धि नहीं, अर्थात मैं अज्ञानी हूँ, आप सर्वज्ञ हैं। अब अपना चतुर्भुज रूप धारण कर मेरे कष्ट का निवारण करे माँ। मैं और किस प्रकार से आपकी प्रशंसा करूँ, इसका ज्ञान व बुद्धि मेरे अधिकार में नहीं है, अर्थात आपकी प्रशंसा करना वश की बात नहीं है। त्राहि त्राहि दुख हारिणी, हरो वेगी सब त्रास। जयति जयति जय लक्ष्मी, करो शत्रु को नाश। रामदास धरि ध्यान नित, विनय करत कर जोर। मातु लक्ष्मी दास पर करहु दया की कोर। हे दुखों का हरण करने वाली माँ, दुख ही दुख है, आप सब पापों को हरण करो। हे शत्रुओं का नाश करने वाली माँ लक्ष्मी, आपकी जय हो, जय हो। रामदास प्रतिदिन हाथ जोड़कर आपका ध्यान धरते हुए आपसे प्रार्थना करता है, हे माँ लक्ष्मी, अपने दास पर दया की नजर रखो। इति श्री लक्ष्मी चालीसा संपूर्णम। भक्तों, यहाँ श्री लक्ष्मी चालीसा संपूर्ण होता है। यह थी आज की प्रस्तुति। आशा है आपको यह वीडियो अच्छी लगी। जय माँ लक्ष्मी लिखकर इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने बंधु मित्रों के साथ शेयर करें। इस प्रकार के और आध्यात्मिक वीडियोस पाने के लिए कृपया हमारे YouTube channel PAVITRA VACHAN को सब्सक्राइब कर हमसे बने रहिएगा। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। जय श्री कृष्ण, राधे राधे, जय माँ लक्ष्मी।